टीवी के धमाकेदार शो bigg boss 18 ने फैंस के दिलों पर कब्जा जमाना शुरू कर दिया है। bigg boss 18 में कंटेस्टेंट्स ने भी लोगों के दिलों में जगह बनानी शुरू कर दी है और अभी से ही दूसरे कंटेस्टेंट का पत्ता काटने पर तुल चुके हैं। लेकिन bigg boss 18 के पहले वीक में ही मेकर्स पर कानूनी गाज गिर चुकी है, जिसकी वजह से अब मेकर्स को घर के एक मेंबर को भी शो से बाहर निकालना पड़ेगा। अब मेंबर के लिए लोगों ने bigg boss 18 के होस्ट सलमान खान को भी ओपन लेटर लिख दिया है। bigg boss 18 का वो मेंबर कोई और नहीं बल्कि गजराज है। दरअसल इस बार bigg boss 18 के मेकर्स ने गजराज को भी घर का मेंबर बनाकर लेकर आए हैं। उन्होंने स्टार्टिंग से ही गजराज को घर में बांधा हुआ है, लेकिन अब इस मामले पर पेटा के मेंबर्स ने आपत्ति ज़ाहिर की है। पेटा मेंबर्स ने bigg boss 18 में गजराज को बांधने पर सलमान खान को ओपन लेटर भी लिख दिया है, जिसमें उन्होंने भाईजान को सलाह दी है कि वो ओपन प्रभाव का सही इस्तेमाल करें। पेटा इंडिया के मेंबर्स ने अपने ओपन लेटर में ज़ाहिर किया है कि bigg boss 18 के घर में वो गधे को यूँ बंधा देखकर बहुत ही हताश हुए हैं। उनकी चिंता ज़ाहिर है और इसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। ओपन लेटर में पेटा के मेंबर्स ने सलमान खान को भी आड़े हाथों लिया और लिखा, भारत के सबसे प्रभावी स्टार और bigg boss के होस्ट होने के नाते आपके पास अच्छा एग्ज़ाम्पल सेट करने की शक्ति है। हम आपसे आग्रह करते हैं कि आप प्रोड्यूसर को समझाएँ कि वो जानवरों का इस्तेमाल एंटरटेनमेंट के प्रॉप के तौर पर करना बंद करे। ये चीज़ केवल जानवरों को ही नहीं बल्कि फैंस को भी परेशान करेगी। हम ये भी आग्रह करते हैं कि आप वकील गुणरत्न सदावर्ते को मनाएँ कि वह गजराज को पेटा इंडिया को दे दे और उसे वापस स्कैचुलरी भेजने दे। उनका ये कदम फैंस को भी अच्छा लगेगा। वेल, आपका इस अपडेट पर क्या कुछ है कहना हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।